हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Study Gyan with VJ channel पर। तो आज हम डिस्कस करेंगे Lab Assistant प्रयोगशाला सहायक पेपर के बारे में, जो 29 जून को फ़र्स्ट Paper हुआ था। तो फ्रेंड्स, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पर्यटन संबंधित गतिविधियों के संदर्भ में सासू माता मंदिर सुर्खियों में था, सासू पोस्ट जो है वो कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए रहेगा, बीकानेर। और यहाँ से जो है फ्रेंड्स पाकिस्तान की सीमा रेड क्लिफ रेखा हमें देखने को मिलती है और ये पर्यटकों की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अट्ठारहवीं राष्ट्रीय स्काउट एवं गाइड जम्बूरी की मेजबानी राजस्थान के कौन से डिस्ट्रिक्ट द्वारा की जाएगी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, पाली, पाली के रोड क्षेत्र में। वर्तमान में राजस्थान स्काउट गाइड के जो आयुक्त है, कमिश्नर है, वो नि, वो निरंजन आर्य है, निरंजन आर्य, और ये पाली डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग रखते हैं। पहले निरंजन आर्य राजस्थान के मुख्य सचिव थे, अभी वर्तमान में मुख्य सचिव कौन है? तो मुख्य सचिव राजस्थान में जो है वो उषा शर्मा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौरी माहेश्वरी को 2022 में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, कौन से डिस्ट्रिक्ट से ये बिलोंग रखती है? तो ये अजमेर से है, ये बालिका है। और अगर बालक का पूछे, बालक, तो आनंद जो जोधपुर से है उसको मिला है राष्ट्रीय बाल पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन, ISFR 2021 के अनुसार राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक वन का आवरण है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी रहेगा, उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2022 में आरपीएससी के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी रहेगा, संजय कुमार चौधरी है। ये पहले आरपीएस थे, फिर उनका प्रमोशन हुआ, फिर ये बने आईपीएस और अभी वर्तमान में आरपीएससी के चेयरमैन है। आरपीएससी में टोटल कितने सदस्य रहते हैं? तो टोटल, टोटल जो इनके सदस्यों की संख्या है वो सेवन प्लस वन रहती है, एक अध्यक्ष और बाकी अन्य सदस्य हैं। इनका जो कार्यकाल है वो छः बासठ रहता है और यूपीएससी का कार्यकाल जो वो छः पैंसठ रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2022 में त्रिदिवसीय योग महोत्सव की मेजबानी किसने की? तो इसका राइट आंसर जो है वो राजसमंद रहेगा, नाथद्वारा में हुई है त्रिदिवसीय योग महोत्सव की मेजबानी। अभी जो वर्तमान में 21 जून को 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन हुआ था, ये आठवां इंटरनेशनल योग दिवस था, आठवां इंटरनेशनल योग दिवस। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और इसका जो आयोजन है वो मद्रास में हुआ था, कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेमताराम बाबू जो कि पद्म पुरस्कार प्राप्त कर चुके हैं, ये कौन से क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, ये पर्यावरण क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं और उनको 2021 में पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी दस से ग्यारह। राजस्थान के किस जिले में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम बनाया जाएगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, जयपुर के चौप क्षेत्र में ये तीसरा वर्ल्ड वर्ल्ड का तीसरा लार्जेस्ट स्टेडियम बनाया जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो वो गुजरात के अहमदाबाद में। और दूसरा सबसे बड़ा लार्जेस्ट स्टेडियम जो है क्रिकेट का वो कहाँ है? तो ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट घोषणा 2022 के अनुसार राजस्थान के किन जिलों में फाइटो सैनिटरी लैब्स की स्थापना की जाएगी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, कोटा व जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान सरकार ने वनस्पति उद्यान स्थापित करने की घोषणा की है। तो इसका जो राइट आंसर वो हमें बताना है। तो जयपुर जो है, जयपुर के झालाना में तो पहले ही वनस्पति उद्यान बना हुआ है, तो बाकी के जितने भी संभाग है, जोधपुर, कोटा और बाकी जो चार संभाग है उन सभी में वनस्पति उद्यान बनाए जाएंगे। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन दो और तीन ये रहेगा, पहला नहीं रहेगा क्योंकि इसके अंदर पहले से बना हुआ है, तो दो और तीन केवल बी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में एमएसएमई तकनीकी पार्क स्थापित करने स्थापित किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन सी रहेगा, दौसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2022 में न्यायाधीश मुनीश्वर नाथ भंडारी को हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के नियुक्त किया गया है। तो कौन से हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश के रूप में उनके नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी रहेगा, मद्रास। मद्रास हाईकोर्ट में इनको मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोडवाड पर्यटन सर्किट के स्थलों को कवर कीजिए। तो गोडवाड में कौन कौन से क्षेत्र आते हैं? जालोर आता है, पाली आता है, सिरोही आता है, बाड़मेर नहीं आता, तो वन टू थ्री राइट रहेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय नवीन एवं नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य 10 गीगावाट क्षमता के साथ सोलर हब के रूप में शीर्ष स्थान पर है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, राजस्थान। रा, रा, राजस्थान जो है ऊर्जा के क्षेत्र में और अक्षय ऊर्जा ऊर्जा के क्षेत्र में प्रथम स्थान पर है, शीर्ष स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वार्षिक कला प्रदर्शनी का आयोजन फरवरी 2022 में राजस्थान ललित कला अकादमी कॉम्प्लेक्स झालाना में किया गया। कौन से नंबर का था? तो ये बासठवां था, बासठवीं वार्षिक कला प्रदर्शनी का आयोजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले को excellence in government process re engineering for digital transformation श्रेणी के अंतर्गत चौबीसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार मिला है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, नागौर। नेक्स्ट क्वेश्चन, India's best award 2021 के तहत निम्नलिखित में से किस राज्य को बेस्ट वेंडिंग डेस्टिनेशन घोषित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी रहेगा, राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सोने के भंडारों की संभावना के लिए देवतलाई गांव खबरों में था, ये स्थान कहाँ स्थित है? तो ये भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और यहाँ पर तांबा और सी यू, तांबा और सोना, इनके बारे में जानकारी मिली है, ए यू। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने राज, राज किसान साथी पोर्टल के लिए ई गवर्नेंस राजस्थान पुरस्कार 2022 प्राप्त किया है? इसका राइट आंसर डॉक्टर ओम प्रकाश रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पचासवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हेड हैंडबॉल प्रतियोगिता 2022 में मेजबानी की थी, तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन डी रहेगा, Jaipur. Next question, constitution club of Rajasthan project का शिलान्यास राजस्थान के मुख्यमंत्री द्वारा कहाँ किया गया? तो ये क्वेश्चन वापस रिपीट हुआ है, नेक्स्ट एग्जाम में पूछा है अभी जो एग्जाम हुए थे, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, जयपुर। फरवरी 2022 में छात्राओं को पुलिस तंत्र की कार्यप्रणाली से परिचित करवाने के लिए मेरी पुलिस मेरी दोस्त अभियान चलाया गया, तो ये जो है वो डूंगरपुर डिस्ट्रिक्ट में चलाया गया। Next question, Uttartalai civil airport स्थित है। उत्तरतलाई बाड़मेर में और, और देवतलाई जो अभी हमने पढ़ा है वो भीलवाड़ा में। तो उत्तरतलाई सिविल एयरपोर्ट जो है वो बाड़मेर में स्थित है। Next question, Rajasthan international film festival 2022 की मेजबानी की गई, तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन ए रहेगा, जयपुर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृष्णा नागर ने स्पेनिश पैरा टूर्नामेंट में 2022 में स्वर्ण पदक जीता है, ये कौन से खेल से रिलेटेड है? तो ये पैरा बैडमिंटन है और इन्होंने वर्तमान में अभी जो स्पेनिश पैरा बैडमिंटन टूर्नामेंट में 2022 में स्वर्ण पदक जीता है। इससे पहले इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में जो है, टोक्यो पैरा ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था। ये ये राजस्थान के जयपुर डिस्ट्रिक्ट में, राजस्थान के जयपुर डिस्ट्रिक्ट से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर वर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस निम्नलिखित में से किस दिनांक को मनाया जाता है? तो विश्व तंबाकू निषेध दिवस जो है वो 31 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन अधिनियम माल एवं सेवा कर से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन ए एक रहेगा, सॉरी ए रहेगा, एक एक सौ एकवा संशोधन अधिनियम 2016। और इस ये जो अधिनियम है इसको लागू जो है वो 1 जुलाई 2017 को किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, अमेजन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन पेरिस शांति सम्मेलन 1919 में उपस्थित नहीं था? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, फ्रेडरिक इबर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजातियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो इसका जो राइट आंसर है मतलब एससी के लिए 84 है और एसटी के लिए 47। एससी के लिए 84 और एसटी के लिए है 47। ये लोकसभा में सीटें हैं। और राजस्थान में विधानसभा में जो सीटें हैं वो एस एससी के लिए हैं सैंतीस और एसटी के लिए है 25। नेक्स्ट क्वेश्चन, तमिल महाकाव्य मणिमेकलाई के लेखक थे। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन सी रहेगा, सतनार। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिलीपींस की मुद्रा क्या है? तो फिलीपींस की जो मुद्रा है वो पेसो है। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? प्रोटॉन की खोज जो है वो बी अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने की थी। और इलेक्ट्रॉन की खोज इलेक्ट्रॉन की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने और न्यूट्रॉन की खोज की थी जेम्स चैडविक ने। Next question next question Uber cup से खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाता है। तो उबर कप जो कौन से खेल से रिलेटेड है, ये बार बार एग्जामों में क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो गाइज मैं आपको बता दूं, उबर कप जो है वो महिलाओं द्वारा खेला जाता है, महिलाओं द्वारा खेला जाता है और ये बैडमिंटन से रिलेटेड है। उबर कप जो है वो महिला द्वारा खेला जाता है। एक आता है थॉमस कप, और ये जो थॉमस कप है ये भी बैडमिंटन से रिलेटेड है, ये पुरुषों द्वारा खेला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में, जो यूएसए में है, और वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय भी वॉशिंगटन डीसी में है। Next question, every vote counts किताब किसके द्वारा लिखी गई? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी रहेगा, नवीन चावला। ये ये पूर्व चुनाव आयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरिक्ष में जाने वाली दुनिया की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, वेलेंटीना तेरेस्कोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध चित्र लास्ट सपर किसके द्वारा बनाई गई थी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, Leonardo da Vinci. Next question, निम्नलिखित में से जीव विज्ञान की कौन सी शाखा पक्षियों के अध्ययन से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, ऑर्निथोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सिख गुरु के द्वारा गुरुमुखी लिपि शुरू की गई? तो इसका राइट आंसर जो है वो सिखों के दूसरे गुरु जो है गुरु अंगद देव द्वारा, और दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह और पहले है Guru Nanak Dev. Next question next question, निम्नलिखित में से कौन सी जल संधि भारत और श्रीलंका को पृथक करती है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा, पाक जल संधि। पाक जल संधि भारत और श्रीलंका को अलग करती है। पहला ऑप्शन है जिब्राल्टर जल संधि, ये मोरक्को और स्पेन को अलग करती है। और ये जो भूमध्य रेखा से जो भूमध्य सागर है उनसे रिलेटेड है। और बैरिक जल संधि ये उत्तरी अमेरिका और जो रसिया है उनके बीच में है। और सुंदा जल संधि ये है जो है वो इंडोनेशिया से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एग्रीकल्चर शॉट का संबंध निम्नलिखित किस खेल से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है एग्रीकल्चर शॉट और हेलीकॉप्टर शॉट, ये दोनों ही जो है वो क्रिकेट से संबंधित है। Next question, missile novator K S one seventy two है, तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन ए रहेगा, सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी समिति भारत में गरीबी के आकलन को संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन इसका ऑप्शन जो है विजय केलकर समिति डी रहेगा। बाकी वी के अले समिति, सुरेश तेंदुलकर समिति, रंग रंगराजन समिति ये गरीबी के आकलन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, औद्योगिक क्रांति निम्नलिखित में से किस देश में सर्वप्रथम प्रारंभ हुई? तो औद्योगिक क्रांति सबसे पहले ग्रेट ब्रिटेन में हुई, यूके में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस यंत्र के द्वारा हवा में आर्द्रता का मापन किया जाता है? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन बी रहेगा, हाइग्रोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोबाइल की मोबाइल फोन की बैटरी में निम्नलिखित में से कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, lithium. Next question, Varkala beach Bharat के किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा, केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र के चार्टर पर किस सम्मेलन में हस्ताक्षर किए गए? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, San Francisco Francisco. Next question next question निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप उत्पाद नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी होगा, आई जिंगलास। अगला क्वेश्चन, राजस्थान सरकार के वन विभाग द्वारा जारी जिला एवं शुभंकर के त्रुटिपूर्ण युग्मों को पहचानिए। इसका राइट आंसर जो है पहला ऑप्शन है अलवर, अलवर बाघ, अलवर का संबंध बाघ से नहीं, अलवर का संबंध जो है सांबर से है। बाकी बाघ का संबंध तो रणथंभौर सवाई माधोपुर से है। बाकी भरतपुर जो ये रहे, पहला ऑप्शन इसके अंदर गलत रहेगा। बाकी भरतपुर सारस किरण ये राइट है, भीलवाड़ा मोर ये भी राइट है और चूरू काला हिरण ये भी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाड़ी रानी की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन ए रहेगा, टोडा रायसिंह टोंक। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के निम्नलिखित जिलों को पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो पूर्व से पश्चिम की ओर तो बूंदी, अजमेर, पाली और बाड़मेर। ये राजस्थान का एक मैप, जैसे मैप है, तो बूंदी यहाँ पे है, अजमेर यहाँ है, या पाली है और या बाड़मेर है। तो सबसे पहले बूंदी आएगा, अजमेर, पाली एंड बाड़मेर। तो बूंदी, अजमेर, पाली एंड बाड़मेर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन जो है ए बी सी डी रहेगा, ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोडवार प्रदेश किस बेसिन को कहते हैं? ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पिछले एग्जाम में पूछा हुआ है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा, लूणी बेसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल व पीली मिट्टी वाला जिलों का युग्म है। तो लाल पीली मिट्टी जो है वो सवाई माधोपुर राजसमंद से रिलेटेड है। लाल लोमी है तो लाल लोमी अगर पूछते हैं तो उसमें डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ ये रहता। तो इसका तो राइट आंसर लाल पीली का सवाई माधोपुर और राजसमंद। एक सिरोही डिस्ट्रिक्ट में भी मुख्यतः मिलती है लाल पीली मिट्टी। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का अक्षांशीय विस्तार क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी रहेगा, तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तर से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तर तक रहेगा। बी ऑप्शन रहेगा राइट। बाकी दक्षिण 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 ये दो ये गलत है। राजस्थान के कौन से प्रदेश में एंटीसोल समूह की मृदा पाई जाती है? एंटीसोल जो है वो पश्चिमी पश्चिमी क्षेत्र में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा की ओर से विकसित संकुल किस्म माही कंचन किस फसल से संबंधित है? तो माही कंचन जो है वो आ, मक्का से रिलेटेड है। माही कंचन और माही धवल, माही धवल और माही सुगंधा आता तो वो रहती चावल से रिलेटेड, माही सुगंधा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा, मक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरुस्थलीय क्षेत्र में मिट्टी के अपरदन को रोकने के लिए क्या किया जाना चाहिए? तो इसका राइट आंसर जो है फसलों के हेर फेर को अपनाना ये रहने नहीं रहेगा, वृक्षों की पट्टी लगाना, खेतों में मेड़बंदी करना और चरागाह को विकसित करना। तो इसका राइट आंसर उचित जो है वो बी रहेगा, वृक्षों की पट्टी लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह वृक्ष जिसमें कत्था निकाला जाता है, कत्था निकाला जाता है, राइट रहेगा खेर, इसका आंसर खेर रहेगा। Next question, Indira Gandhi feeder की लंबाई कितनी है? इंदिरा गांधी फीडर या राजस्थान फीडर? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन ए रहेगा, 204 किलोमीटर। इंदिरा गांधी जो का इंदिरा गांधी नहर है उनका उद्गम जो है हरिके बैराज बांध पंजाब से होता है। जो हरिके बैराज बांध है वो सतलज ब्यास के संगम पर बना हुआ है। और टोटल जो इंदिरा गांधी नहर की जो लंबाई है वो छः सौ उनचास किलोमीटर है। हरिके बैराज बांध से लेके मोहनगढ़ जैसलमेर तक टोटल जो इंदिरा गांधी नहर जो इसकी लंबाई है वो छः सौ उनचास किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरणबाई नगर किस नगर को ऐतिहासिक नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन बी रहेगा, सिरोही। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी श्रेणी प्रशासनिक दृष्टि से राजस्थान के वनों की श्रेणी नहीं है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, वर्गीकृत वन। बाकी जो ऑप्शन है सुरक्षित वन, आरक्षित वन और अवर्गीकृत वन, ये जो तीनों है वो अभिलेखित वन के प्रकार है। अभिलेखित वन के तीन प्रकार है। राजस्थान में अभिलेखित वन का जो परसेंटेज है वो 9.60 है। ये परसेंट, ये जो क्वेश्चन है पूछ सकते हैं। बाकी जो ये सुरक्षित वन है इनके भी परसेंटेज पूछ सकते हैं कि सुरक्षित वन का जो परसेंटेज कितना है। तो सुरक्षित वन का परसेंटेज है वो 56.43 है और आरक्षित वन का जो परसेंटेज है वो 37.05 है, 37.05। और अवर्गीकृत वन का जो परसेंटेज है राजस्थान में वो 6.52 है। तो ये यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, बीकानेर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी कामधेनु नदी के नाम से भी जानी जाती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा, चंबल नदी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस क्षेत्र में सर्वाधिक मक्का उत्पादन होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, मेवाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इसके अंदर ऑप्शन ए पन्नालाल बारूपाल बीकानेर नागौर, ये राइट है। ऑप्शन बी वीर तेजाजी बीकानेर, ये भी राइट है। बरकतुल्ला खा जैसलमेर बाड़मेर, ये भी राइट है। Option D doctor Karni Singh Hanu Karni Singh Hanumangarh, ये गलत है क्योंकि डॉक्टर करनी सिंह लिफ्ट नहर जो है वो जोधपुर बीकानेर से संबंधित है, तो ये डी गलत रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सही परियोजना का संबंध किससे है? तो सही परियोजना का संबंध जो है वो जवाई बांध से है। इस नदी का पानी जो है वो सुरंग के माध्यम से जवाई बांध में लाया जा रहा है और सही नदी जो है वो साबरमती की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, रोहिली खाने किस खनिज से संबंधित है? तो रोहिली खाने जो है वो यूरेनियम से संबंधित है और जो रोहिली है वो सीकर क्षेत्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुग्ध उत्पादन हेतु गाय की प्रसिद्ध किस्म कौन सी है? तो दुग्ध उत्पादन हेतु गाय की जो प्रसिद्ध किस्म जो है ऑप्शन ए गिर और राठी, तो ये रहेगा गिर और राठी, ऑप्शन ए रहेगा। Next question, next question, Rajasthan के थार मरुस्थल की परंपरागत जल संग्रहण तकनीकी कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए रहेगा, टाका। अगर पश्चिमी राजस्थान के अंतर्गत किसी जाति विशेष की बात की जाती कि परंपरागत जल संग्रहण प्रणाली जो किसी पालीवाल ब्राह्मणों के द्वारा विकसित की गई है तो खड़ीन होता, बट थार मरुस्थल की परंपरागत जल संग्रहण तकनीकी जो है वो टाका राइट होगा। Next question, next question, Kumbhalgarh एवं गोगुंदा के बीच विस्तृत पठार किस नाम से जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी रहेगा, बोराट का पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस भाग में वालरा कृषि की जाती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी रहेगा, दक्षिणी। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के कौन से जिले नर्मदा नहर परियोजना के अंतर्गत शामिल किए गए? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी रहेगा, जालोर और बाड़मेर। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह सूरी के आक्रमण के समय मारवाड़ का शासक कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी रहेगा, राव मालदेव। राव मालदेव के समय जो गिरी सुमेल का गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ चौवालीस में शेरशाह सूरी और राव मालदेव के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित संतों में से कौन सा मेवात क्षेत्र से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी रहेगा, लालदास जी। लालदास जी जो है जो मेवात क्षेत्र से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले प्रथम राजस्थानी कौन था? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन बी रहेगा, पीरू सिंह, जो झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट से हैं। पारंपरिक कलाकार मांगीलाल मिस्त्री किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन ए रहेगा, कावड़। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीर विनोद का लेखक कौन था? तो वीर विनोद के जो लेखक हैं वो कविराज श्यामल दास थे। सूर्यमल मिश्रण की जो बुक्स हैं वो वंश भास्कर है और केसरी सिंह बारहठ ने वीर भारत सभा की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य संघ के प्रशासन को चलाने के लिए गठित मंत्रिमंडल के निम्न में से कौन सा शामिल नहीं था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, रमेश कुमार। उदयपुर में राजस्थान महिला परिषद की संस्थापक कौन थी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, शांता त्रिवेदी। उदयपुर में राजस्थान महिला परिषद के संस्थापक शांता त्रिवेदी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन किस मंदिर को खंभों का अजायब घर भी कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन सी रहेगा, जैन मंदिर रणकपुर, जो पाली डिस्ट्रिक्ट में ये जो मंदिर है, जैन मंदिर जो है वो चौदह सौ चौवालीस चौदह सौ चौवालीस खंभों से निर्मित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, घटियाला प्राकृत अभिलेख किस प्रतिहार शासक से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी रहेगा, कुक्कुक। और घटियाला अभिलेख जो है वो आठ सौ इकसठ ईस्वी पुराना है और इसमें जो सर्वप्रथम राजस्थान में सती होने के प्रमाण मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्यमल मिश्रण की रचनाओं में राजस्थान की कौन सी बोली प्रयुक्त हुई है? तो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन सी रहेगा, हाड़ौती, क्योंकि यह हाड़ौती क्षेत्र से रिलेट करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कामड़िया पंथ के संस्थापक कौन थे? तो कामड़िया पंथ के जो संस्थापक है वो संत राम रामदेव जी थे। अगला क्वेश्चन, किस नदी के तट पर गिलुंड सभ्यता स्थित है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, बनास नदी। बनास नदी के तट पर गिलुंड सभ्यता स्थित है।
क्वेश्चन, गणेश्वर सभ्यता का उत्खनन किसके किसके निर्देशन में हुआ था? तो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन सी डी रहेगा, R C Agarwal. Next question, Rao Ganga की मूर्ति के उपरांत 5 जून 1531 ईस्वी में मारवाड़ का शासक कौन बना था? तो इसका राइट आंसर जो है राव गंगा के बाद राव मालदेव शासक बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, डूंगरपुर राज्य में गुहिल राजवंश का संस्थापक कौन था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा सामंत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोतीलाल तेजावत ने भीलों का आंदोलन कहाँ से शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा जाडोल, एक ही आंदोलन के संस्थापक मोतीलाल तेजावत। नेक्स्ट क्वेश्चन, पथिक ने किस समाचार पत्र के माध्यम से बिजोलिया कृषक आंदोलन को विख्यात कर दिया? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा प्रताप नामक समाचार पत्र से पूरे भारत में इसका जो बिजोलिया कृषक आंदोलन है वो पूरे भारत में फैल गया था। और इसके जो संस्थापक थे वो गणेश शंकर विद्यार्थी थे। और ये जो पत्र जो समाचार पत्र वो कानपुर यूपी से प्रकाशित होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिछवाई किस चित्र कला से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा नाथ द्वारा शैली से। जैसलमेर का किला किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा सोनारगढ़ किला के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन में आहुआ ठाकुर के विद्रोह के समय जोधपुर का महाराजा कौन था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा तख्त सिंह। अगला क्वेश्चन, बीकानेर के अनूप सिंह को औरंगजेब ने कौन सी उपाधि से सम्मानित किया किया था? तो राइट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन ए रहेगा माही मराठा, और उनको महाराजा की भी उपाधि दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का कौन सा मेला आदिवासियों का कुंभ कहलाता है? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन डी रहेगा बेणेश्वर का मेला। बेणेश्वर का मेले को आदिवासियों का कुंभ कहते हैं, जो डूंगरपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है 300 ईसा पूर्व से 300 ईस्वी तक के काल में राजस्थान में गोल चैत्यगृह कहाँ मिला है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा बैराट। अगला क्वेश्चन, ऐतिहासिक दृष्टि से अहिरवाटी और किस नाम से भी जानी जाती है? तो इसका right answer right answer option D रहेगा हिरपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के लोकप्रिय पर्यटन स्थल सहेलियों की बाड़ी का निर्माण किसने करवाया? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी रहेगा संग्राम सिंह।
तो दोस्तों इस तरह हमने 100 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए, प्रत्येक क्वेश्चन को आंसर को हमने देख लिया है और मैं आशा करता हूँ कि ये जो क्वेश्चन है वो आने वाले एग्जामों में आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। ये क्वेश्चन जो है वो काफ़ी रिपीट होते हैं। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि जब भी मैं नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।